दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Margdarshan For Civil Services में। मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे पाश्चात्य राजनीतिक चिंतन का महत्वपूर्ण टॉपिक अरस्तू के क्रांति संबंधी विचार, यानी Aristotle view on revolution. इसके अंतर्गत आप पढ़ेंगे अरस्तू के अनुसार क्रांति क्या है, क्रांतियों के प्रमुख कारण कौन-कौन से हैं तथा साथ ही क्रांतियों के रोकने के प्रमुख उपाय कौन-कौन से हैं। दोस्तों अरस्तू ने पॉलिटिक्स की पांचवी पुस्तक में अपनी क्रांति संबंधी विचार दिए हैं और उन कारणों पर अत्यंत ही सूक्ष्मता और गहनता से विचार किया है जिसके कारण राज्य में क्रांति उत्पन्न होती है। साथ ही उसने राज्य की सुरक्षा के लिए क्रांतियों का प्रतिकार या उसके निवारण के उपाय भी बताए हैं। अरस्तू की क्रांति संबंधी अवधारणा इतनी महत्वपूर्ण है कि उसने क्रांति के जितने भी कारण बताए हैं, दुनिया की सभी क्रांतियों में कहीं न कहीं वही कारण उत्तरदायी रहे हैं जिनके संबंध में अरस्तू ने बताया है, और क्रांतियों के निवारण के जो उपाय उसने बताए हैं वो भी कहीं न कहीं उसी कमोबेश वही उपाय क्रांतियों के निवारण के लिए अपनाए जा सकते हैं। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो अरस्तू के क्रांति संबंधी विचार, क्रांतियों के कारण और उनके निवारण के उपाय। आप इसका pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो अरस्तू के क्रांति संबंधी विचार। दोस्तों यूनानी नगर राज्य की एक अन्य विशेषता थी राज्यों के स्वरूप और उनके संविधानों में परिवर्तन। यूनानी नगर राज्य में जो अरस्तू के समय में यूनान का जो राजनीतिक जीवन था वो अस्थिर और परिवर्तनशील हो गया था। यानी नगर राज्यों का जो जीवन था, राजनीतिक जीवन, वो अत्यधिक अस्थिर था। उसके कई कारण थे। अरस्तू ने इस राजनीतिक अस्थिरता के परिणाम देखे थे जो कि अच्छे नहीं थे, इसलिए उसने इस अस्थिरता को दूर करने के उपाय खोजना जरूरी समझा था। और अरस्तू के अनुसार जो क्रांति था उसे एक विशेष अवधारणा में लिया जाता है। लेकिन सबसे पहले हम जानेंगे क्रांति या revolution क्या है। क्रांति को सामान्य रूप से क्रांति उसे कहते हैं जब एक व्यवस्था को बदलकर उसके स्थान पर नई व्यवस्था स्थापित कर दी जाए। यानी अरस्तू की जो क्रांति संबंधी धारणा है उसके बारे में हम थोड़ा बाद में पढ़ेंगे, उसके पहले जान लेते हैं क्रांति क्या है यानी revolution क्या है। तो सामान्य रूप से क्रांति का अर्थ है एक व्यवस्था को बदलकर उसके स्थान पर एक नई व्यवस्था स्थापित करना। और दूसरी चीज आती है रिफॉर्म की, सुधार। एक व्यवस्था के अंतर्गत उसकी कमियों को दूर करना और उसकी समस्याओं का निराकरण सुधार कहलाता है। क्रांति जहां व्यवस्था को पूरी तरह से बदल दिया जाता है, यानी क्रांति में व्यवस्था में आमूलचूल परिवर्तन किया जाता है और उसके स्थान पर नई व्यवस्था स्थापित की जाती है। जबकि जो सुधार होता है उसमें उसी व्यवस्था के अंतर्गत उसकी कमियों को दूर किया जाता है और जो समस्याएं होती हैं उसका निराकरण किया जाता है। लेकिन क्रांति और सुधार दोनों में एक चीज़ कॉमन होती है, वो होता है परिवर्तन। परिवर्तन चाहे आंशिक हो या पूर्ण हो, क्रांति में जहाँ पूर्ण परिवर्तन होता है वहीं सुधार में एक आंशिक परिवर्तन किया जाता है। लेकिन दोनों में एक चीज़ कॉमन होती है क्रांति और सुधार में, कि दोनों में परिवर्तन होता है। अब आइए जानते हैं अरस्तू के अनुसार क्रांति क्या है। तो अरस्तू के क्रांति का अर्थ जो है उस अर्थ में हम नहीं ले सकते हैं, या अरस्तू क्रांति का अर्थ उस अर्थ में नहीं लेता है जिस अर्थ में इंग्लैंड की क्रांति, फ्रांस की क्रांति या रूस की क्रांति का नाम लिया जाता है, उसके संबंध में या उस रूप में अरस्तू क्रांति का अर्थ नहीं लेता है। अरस्तू के अनुसार तब क्रांति क्या है? अरस्तू के अनुसार क्रांति का अर्थ है राज्य, संविधान या शासन सत्ता में होने वाला प्रत्येक छोटा बड़ा परिवर्तन क्रांति है। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे। सबसे पहले हम क्रांति के सामान्य रूप के बारे में चर्चा किए कि क्रांति क्या है। उसके बाद देखे हमने हमने देखा कि सुधार क्या है, और अब हमने जाना कि अरस्तू के अनुसार क्रांति क्या है। तो अरस्तू के अनुसार क्रांति का अर्थ है राज्य, संविधान या शासन सत्ता में होने वाला प्रत्येक छोटा या बड़ा परिवर्तन उसके अनुसार क्रांति है। क्रांति के कुछ प्रकार भी हो सकते हैं, जैसे पहले से स्थापित किसी शासन व्यवस्था के स्थान पर दूसरी शासन व्यवस्था स्थापित करना, जिस प्रकार से जनतंत्र के स्थान पे धनिक तंत्र या धनिक तंत्र के स्थान पे जनतंत्र स्थापित करना, या कई बार क्रांति किसी शासन व्यवस्था के मूल रूप को बदलने के लिए नहीं बल्कि उसके आधारभूत तत्व की मात्रा को बदलने के लिए होती है। इसके अलावा शासन व्यवस्था के स्वरूप को अपरिवर्तित रखते हुए शासन करने वाले व्यक्तियों में भी कोई परिवर्तन होता है तो वो क्रांति कहा जाता है, और अरस्तू इन सब को क्रांति की संज्ञा देता है। तो कुल मिलाकर अरस्तू के जो क्रांति की अवधारणा है वो सामान्य क्रांति की अवधारणा से थोड़ी संक्षिप्त है, क्योंकि वो शासन सत्ता, संविधान या राज्य में होने वाले सभी परिवर्तन को क्रांति कहता है। अब आइए जानते हैं अरस्तू के अनुसार क्रांति के कारण कौन-कौन से हैं। तो अरस्तू ने क्रांति के कारणों की विवेचना तीन आधारों पर की है, तीन रूप में। पहला है क्रांति के कारणों में सामान्य कारण, दूसरा विशेष कारण और तीसरा है विशेष शासन व्यवस्था के कारण जो क्रांति होती है। तो आइए जानते हैं सबसे पहले सामान्य कारण में अरस्तू के अनुसार क्रांति का जो सामान्य कारण है वो कौन-कौन सा हो सकता है। तो पहला है सामान्य कारणों में वो कहता है कि क्रांति का सर्वप्रमुख कारण असंतोष या असंतुष्टता है, और ये असंतुष्टता किस कारण होती है? असंतुष्टता की जड़ असमानता और अन्याय है। तो सामान्य कारणों के क्रांति की सामान्य कारणों की चर्चा करते हुए अरस्तू कहता है कि क्रांतियों का सर्वप्रमुख कारण असंतुष्टता या असंतोष है और इसकी जड़ में असमानता और अन्याय है, क्योंकि असमानता और अन्याय ही वे परिस्थितियां उत्पन्न करते हैं जिससे क्रांति की संभावना बढ़ जाती है। अब आइए सबसे पहले हम जानते हैं असमानता। तो असमानता की चर्चा करते हुए वो समानता के दो रूप बताता है। वो अरस्तू कहता है कि समानता के दो रूप हैं, पूर्ण समानता और आनुपातिक समानता। पूर्ण समानता का अर्थ है कि सभी व्यक्ति समान हैं और इस कारण उनके साथ समानता का व्यवहार किया जाना चाहिए। दूसरे समानता वो आनुपातिक समानता की बात करता है या गुण के आधार पर समानता। आनुपातिक समानता से आशय है समानों के साथ समान व्यवहार और असमानों के साथ असमान व्यवहार, इसे वह आनुपातिक समानता कहता है। आनुपातिक समानता से मतलब उसका ये है कि योग्यता संबंधी समानता और विशेष वर्ग आनुपातिक समानता की मांग करते हुए यह महसूस करता है कि धन और योग्यता और अन्य स्रोतों या अन्य बातों की श्रेष्ठता के अनुपात में उन्हें राजनीतिक क्षेत्र में अधिक प्रतिनिधित्व या वो पद नहीं मिल रहा है, इसे वो आनुपातिक समानता कहता है। और कुल मिलाकर वो असमानता के आधार पे जो क्रांति के कारण की चर्चा करता है, वो कहता है कि पूर्ण और आनुपातिक समानता का यही विरोध क्रांति को जन्म देता है। अरस्तू सबसे पहले जो क्रांति के कारणों में असमानता की बात करता है तो वो पूर्ण और आनुपातिक समानता का संदर्भ देता है। उसके बाद कहता है कि पूर्ण और आनुपातिक समानता का विरोध ही क्रांति को जन्म देता है। क्योंकि ये विरोध किस कारण उत्पन्न होता है, तो वो कहता है कि जो छोटे व्यक्ति होते हैं वो बराबर होने के लिए विरोध करते हैं और जो बराबर स्थिति वाले होते हैं वो बड़े बनने के लिए, और यही वो मनोदशा है जिससे क्रांति उत्पन्न होती है। तो हमने जान लिया पूर्ण और आनुपातिक समानता का विरोध किस प्रकार से क्रांति को जन्म देता है। अब दूसरा जो कारण है अन्याय। अन्याय के बारे में जान लेते हैं कि किस प्रकार से अन्याय क्रांति को उत्पन्न करता है। अरस्तू कहता है कि असंतोष से व्यक्ति के अंदर यह भाव उत्पन्न होता है कि वह जितना पाने योग्य है उससे उसे कम मिल रहा है। बहुत ही महत्वपूर्ण है। अरस्तू किसी भी तर्क को कारण सहित बताता है कि ये ऐसा क्यों होता है। अन्याय की बात करते हुए वो कहता है कि असंतोष से व्यक्ति के अंदर यह भाव उत्पन्न होता है कि वह जितना पाने योग्य है उससे उसे कम मिल रहा है और दूसरे वर्ग को जितना मिलना चाहिए था उससे उसे अधिक मिल रहा है। बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्रांति का मूलभूत कारण जो अन्याय है उसमें वो यही मानता है कि एक वर्ग को एक वर्ग जितना पाने का अधिकारी है उससे उसे कम मिलता है और दूसरे वर्ग को जितना मिलना चाहिए था उससे उसे अधिक मिलता है। तो इससे जो असंतोष होता है यही असंतोष क्रांति को जन्म देता है और क्रांति का मूल अन्याय का भाव कहा जा सकता है।
अब सामान्य कारण के अतिरिक्त अरस्तू क्रांति के कुछ विशेष कारण भी गिनाता है कि विशेष कारण कौन-कौन से हो सकते हैं जिससे क्रांति उत्पन्न होने की संभावना बढ़ती है। तो अरस्तू विस्तार में अपनी पुस्तक में उन क्रांति के विशेष कारणों की बात करता है जिसके कारण क्रांति उत्पन्न होती है, लेकिन हम यहाँ शॉर्ट में देखेंगे कि किन किन कारणों से, किन किन विशेष कारणों से क्रांति उत्पन्न होती है। पहला वो कहता है कि जब शासक जनता के हित में कार्य नहीं करता है और वो अपने निजी हित के लिए कार्य करता है, यानी शासक का कार्य है जनता और लोक कल्याण के आधार पर कार्य करे, लेकिन जब वह अपने हित में कार्य करने लगता है और जनता के हितों पे ध्यान नहीं देता है, उसकी उसकी लालसा या लालच, धन प्राप्ति की आकांक्षा अधिक बढ़ जाती है, तब ये कारण जनता में असंतोष होता है और शासक के विरुद्ध जनता विद्रोह कर देती है। तो कुल मिलाकर पहला विशिष्ट कारण ये है कि जब शासक जनता के हित में कार्य नहीं करता है और निजी हित के लिए कार्य करता है तो शासक के प्रति जनता विद्रोह करती है। दूसरा है, जब समाज के कुछ लोग अपने को दूसरे से श्रेष्ठ समझने लगते हैं तब भी इस कारण से भी क्रांति उत्पन्न होती है, क्योंकि पहले तो माना जाता है कि समाज के सभी लोग बराबर हैं, लेकिन उसमें से कुछ लोग अपने आप को दूसरों से श्रेष्ठ समझते हैं और अपने हितों के लिए उनके हितों की अवहेलना करने लगते हैं। तो एक वर्ग में दूसरे के प्रति असंतोष का भाव होता है और यही असंतोष धीरे-धीरे क्रांति के रूप में बदल जाता है। तीसरा कारण क्या है? तीसरा कारण यह है कि जब शासक किसी को विशेष सम्मान देता है तो भी और ये क्रांति का उपज का कारण है। जब शासक वर्ग किसी को विशेष सम्मान देने लगता है और किसी को अपमानित करने लगता है तो विशेष सम्मान पाने वाले व्यक्ति के प्रति जो अपमानित वर्ग है उसके अंदर विद्रोह की ज्वाला भड़क उठती है और इस कारण भी व्यक्ति असंतोष के कारण विद्रोह और क्रांति कर देते हैं। और जो अपमानित व्यक्ति है वो या तो स्वयं अकेले या फिर संगठित रूप से लोगों को संगठित करके वह क्रांति की ज्वाला को जगाता है। चौथा कारण क्या है? चौथा कारण बहुत ही महत्वपूर्ण है, घृणा। घृणा क्रांति के लिए बहुत ही उत्तरदायी है, क्योंकि धनिक तंत्र में, जब धनिक तंत्र में शासक वर्ग का बहुसंख्यक होता है और ये गरीब वर्ग के हितों को तिरस्कार की दृष्टि से देखता है। इसके अलावा जो शासक वर्ग है वो शासितों से या सामान्य जनता से प्रेम नहीं रखता है, उनके हितों के बारे में नहीं सोचता है, तो ऐसी दृष्टि में जनता विद्रोह कर देती है और ये क्रांति का प्रमुख कारण बन जाता है।
इसके अलावा अरस्तू भय को क्रांति का जनक मानता है। भय भय किस प्रकार से क्रांति को उत्पन्न करता है, तो ये दो कारणों से वो मानता है। पहला ये कि अपराधी दंड के भय से बचने के लिए क्रांति करते हैं और इसके अलावा सामान्य जन अपने साथ होने वाले अन्याय से बचने के लिए क्रांति की शरण लेता है और कुल मिलाकर उसे ये लगता है कि हमारे साथ अन्याय होता है, इसलिए वे सब एकजुट होकर सत्ता के प्रति क्रांति कर देते हैं। छठे कारण के बारे में अरस्तू कहता है कि जातियों की विभिन्नता या विषमता क्रांति के लिए उत्तरदायी है, क्योंकि जहाँ पर जिस नगर राज्य में जातियों की समानता नहीं होती है वहाँ जातीय विभिन्नता और असमान जातीय संघर्ष होने लगते हैं। जातीय विभिन्न विभिन्नता से राष्ट्र में एकता की भावना नहीं आने पाती है और साथ ही साथ उनमें राष्ट्र प्रेम की भावना नहीं आने पाती है, जिस कारण विद्रोह उत्पन्न हो जाता है। जो देसी लोग हैं वो विदेशियों के प्रति विद्रोह खड़ा कर देते हैं और जिससे राज्य में क्रांति पैदा हो जाती है। इसके अलावा एक बहुत ही विशिष्ट कारण है शासक वर्ग की असावधानी। शासक वर्ग की असावधानी से भी क्रांति उत्पन्न होती है, क्योंकि शासक जब जनता के हितों का ध्यान नहीं रखता है, उनके बीच नहीं जाता है, क्या स्थिति है वर्तमान में राज्य की, क्या स्थिति है, जनता शासन के बारे में या शासकों के बारे में क्या सोचती है, इस बारे में जब शासक वर्ग जागरूक नहीं होता है या ध्यान नहीं देता है तो इससे भी क्रांति उत्पन्न होती है। इसके अलावा परस्पर विरोधी वर्गों का संतुलित होना भी क्रांति का कारण है। क्रांति का एक कारण जो विरोधी वर्ग हैं, जैसे धनी वर्ग और निर्धन वर्ग, शासक वर्ग और शासित वर्ग, तो जब ये वर्ग संतुलित हो जाते हैं तब भी क्रांति का कारण होता है, क्योंकि एक पक्ष दूसरे पक्ष से अधिक बलवान होता है और प्रबल होता है तो सामान्य संघर्ष नहीं होता है। लेकिन जब दोनों पक्षों की शक्ति बराबर होने लगती है तो दोनों को जीत पाने की इच्छा या आशा बनी रहती है, जिसके कारण वो विद्रोह करके, क्रांति करके सत्ता पाने का प्रयास करने लगते हैं। तो विरोधी वर्गों का संतुलित होना भी राज्य में क्रांति का कारण होता है। अब आइए जानते हैं कि विभिन्न प्रकार की शासन प्रणालियों में क्रांति के क्या कारण हो सकते हैं, जिसकी चर्चा अरस्तू ने तीसरे बिंदु के रूप में किया है कि विभिन्न वर्गों एक सामान्य कारण, विशेष कारण और विभिन्न प्रकार की शासन प्रणालियों में क्रांति के जो कारण होते हैं उसके बारे में जानते हैं। इसमें एक तंत्री व्यवस्था में पारिवारिक कलह, परस्पर घृणा, द्वेष, शासक द्वारा जनता पर अत्याचार या क्रूरता से जनता शासक और अथवा राजा के प्रति विद्रोह कर देती है। तो इस कारण एक तंत्री व्यवस्था में जनता पर अत्यधिक अत्याचार बढ़ जाता है या जनता के हितों की रक्षा नहीं होती है या जनता को लगता है कि शासक वर्ग उनके साथ अधिकता कर रहा है, उनके अधिकारों का दमन हो रहा है, तो जनता शासक अथवा राजा के प्रति विद्रोह कर देती है।
कुलीन तंत्री व्यवस्था में क्या होता है? कुलीन तंत्र व्यवस्था में जो शासन में भाग लेने वाले व्यक्ति होते हैं उनकी संख्या बहुत सीमित होती है, यानी एक छोटा सा वर्ग होता है जो शासन में भाग लेता है। लेकिन इसके कारण होता क्या है? इसके कारण समाज में असमानता उत्पन्न होती है, असंतोष उत्पन्न होता है, क्योंकि शासन में कई वर्गों का, विभिन्न वर्गों का उचित सामंजस्य नहीं होता है, उनकी भागीदारी नहीं होती है, जिससे उनके हितों को ध्यान नहीं दिया जाता है, उनके हितों का ध्यान नहीं रखा जाता है। और विभिन्न वर्गों में, यानी शासक या शासित या कुलीन वर्ग और सामान्य वर्ग या सामान्य जनता में उचित सामंजस्य नहीं हो होने के कारण जनता क्रांति कर देती है। इसके अलावा प्रजातंत्री शासन व्यवस्था में क्या हो सकता है? तो प्रजातंत्र में नेताओं या नेतृत्व की अधिकता होती है। यहाँ पे कई प्रकार के जो सभी को शासन में भाग लेने का अधिकार होता है, तो कई लोग नेता हो जाते हैं, नेताओं की अधिकता हो जाती है और नेताओं की अधिकता के कारण कभी-कभी क्रांति होती है। ये नेता निर्धनों और सामान्य जनता को अपने पक्ष में लेते हैं, अपने जोशपूर्ण भाषणों से शासक वर्ग के प्रति उनमें चेतना भरते हैं, विद्रोह करने की चेतना भरते हैं, जिसके कारण क्रांति हो सकती है। तो हमने देखा अरस्तू द्वारा क्रांति के कौन-कौन से कारण बताए गए हैं। उसमें मुख्य रूप से सामान्य कारण, विशेष कारण और विशेष प्रकार की शासन व्यवस्था के कारण जो क्रांति उत्पन्न होता है उसके बारे में हमने पढ़ लिया। अब आइए देखते हैं अरस्तू ने क्रांतियों के निवारण या क्रांतियों के समाप्त करने के लिए क्या उपाय बताते हैं। अरस्तू क्रांति के कारणों की तो खोज करता ही है, उसके साथ उसके निवारण या प्रतिकार के उपाय भी बताता है। उसके लिए अरस्तू किसी भी समस्या के तह तक यानी मूल में जाता है, जो कि क्रांति उत्पन्न करने के लिए उत्तरदायी होती है, इसलिए वह उसके कारणों की तरफ जाता है जिससे क्रांति उत्पन्न न होने पाए। तो अरस्तू द्वारा क्रांतियों के निवारण के जो उपाय बताए गए हैं उसके बारे में जान लेते हैं। पहला उपाय है, राज्य में किसी भी वर्ग में शक्ति का केंद्रीकरण नहीं होना चाहिए। क्रांति का प्रतिकार करने का या क्रांति के निवारण के उपाय बताते समय अरस्तू कहता है कि शक्ति का केंद्रीकरण किसी एक वर्ग में नहीं होना चाहिए, जिसके कारण जब शक्ति किसी एक वर्ग में या किसी एक हाथ में केंद्रित हो जाती है तो वहाँ पे विद्रोह की प्रबल संभावना हो जाती है। इसलिए शक्तियों का वितरण होना चाहिए विभिन्न वर्गों में, समुदायों में, और शक्ति का कहीं एक जगह केंद्रीकरण नहीं होना चाहिए, क्योंकि इससे विद्रोह की प्रबल संभावना बढ़ती है। दूसरा का उपाय क्या है क्रांति रोकने का? तो ये है शासक और शासितों में सद्भावनापूर्ण संबंध होने चाहिए। बहुत ही महत्वपूर्ण है ये, किसी भी शासन व्यवस्था के सुचारू रूप से संचालन के लिए बहुत ही आवश्यक है कि शासक और शासितों यानी राजा और प्रजा में सद्भावनापूर्ण संबंध हो और जनता, सामान्य जनता का शासन में विश्वास हो। क्योंकि शासकों के प्रति जब विश्वास भाव खत्म हो जाता है तब ऐसे वातावरण का निर्माण होता है जो कि राज्य में क्रांति के लिए जिम्मेदार होता है। इसलिए शासक को ऐसे वातावरण का निर्माण करना चाहिए जिसमें प्रत्येक व्यक्ति वह अनुभव करे कि उसे उसका उचित अंश मिल रहा है। और सबसे बड़ी बात ये कि जो शासक है उसे इस प्रकार का दिखावा या जो भी चीज़ें हैं उसको करनी चाहिए कि जनता का विश्वास उस पर बना रहे। तीसरा उपाय है क्रांतियों के रोकने का कि जनता में संविधान और न्याय के प्रति आस्था बनाए रखनी चाहिए। और संविधान और न्याय के प्रति जब लोगों में आस्था बनी रहेगी तो ये इससे हम क्रांति से निपट सकते हैं, क्योंकि संविधान जो है वो सभी नागरिकों पे समान रूप से लागू होता है। और न्याय, न्याय अगर जो ये पता चलता रहे कि जनता को विश्वास हो जाए कि हमारे साथ अन्याय नहीं हो रहा है, मेरे साथ न्याय हो रहा है, तो वो क्रांति नहीं करती है। और संविधान और न्याय के प्रति जो आस्था है या सम्मान का भाव है, यह शिक्षा के द्वारा किया जा सकता है। इसलिए अरस्तू शिक्षा पर बहुत बल देता है। जब वो कहता है कि संविधान के अस्थायित्व के लिए सबसे ज़रूरी है शासन के अनुकूल शिक्षा व्यवस्था तैयार की जाए या शासन प्रणाली के अनुरूप शिक्षा व्यवस्था हो, जिससे लोग संविधान में और न्याय में विश्वास व्यक्त करें और क्रांति की संभावना को काफ़ी हद तक टाला जा सके। चौथा उपाय बताते हुए अरस्तू कहता है कि जनता के मन में और स्वभाव में कानूनों का पालन करने की आदत बन जाए। यानी राज्य के स्थायित्व के लिए बहुत ज़रूरी है कि कानून का पालन व्यक्तियों के स्वभाव का अंग बन जाए। उनके मन में, हृदय में कानून के प्रति निष्ठा उत्पन्न की जानी चाहिए और लोगों को जब निष्ठा होगी, कानून के प्रति आदर सम्मान का भाव होगा और सबसे बड़ी बात ये कि उन्हें किसी कानून को तोड़ने की आज़ादी ना हो, तब क्रांति की संभावना काफ़ी हद तक कम होती है। जिस प्रकार कई बार ये होता है कि कानून की अवहेलना कानून की अवहेलना से क्रांतियों की संभावना बढ़ती है, तो कानून की अवहेलना पर भी अंकुश लगाया जाना चाहिए, यानी किसी भी व्यक्ति को कानून तोड़ने की स्वतंत्रता ना हो। क्रांति के समाप्ति या क्रांति के निवारण के उपायों की चर्चा करते हुए वो अगला बताता है, अगला उपाय बताता है कि राज्य की ओर से लोगों में आर्थिक असमानता को दूर करने का प्रयास किया जाना चाहिए।
आर्थिक असमानता या गैर बराबरी बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि एक वर्ग धनी होता है और दूसरा वर्ग निर्धन होता है। तो एक वर्ग ऐसा होता है जो भोग विलास का जीवन जीता है, दूसरा वर्ग अपने दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति भी नहीं कर पाता है। तो इससे लोगों में असंतोष और असंतुष्टि की भावना बढ़ती है और इससे क्रांति बढ़ता है। तो इसलिए राज्य की ओर से, शासकों की ओर से आर्थिक समानता को दूर करने का, आर्थिक असमानता को दूर करने का प्रयास किया जाना चाहिए, ताकि लोगों में असंतोष की भावना न व्यक्त होने पाए और क्रांतियों से बचा जा सके। इसके अलावा छठा उपाय वो बताता है कि शासन में भ्रष्टाचार अनिवार्य रूप से क्रांतियों को जन्म देता है, इसलिए शासन भ्रष्टाचार रहित होना चाहिए और जो शासक वर्ग है उसका व्यवहार जो और आचरण है वो संदेह रहित होना चाहिए, क्योंकि जब शासकों का व्यवहार भ्रष्टाचार से युक्त होगा तो जनता का उनमें न तो सम्मान होगा और न विश्वास। शासक वर्ग को अपने राजकीय पदों और दायित्वों का पालन बहुत ही निष्ठापूर्वक करनी चाहिए ताकि जनता उनमें विश्वास व्यक्त कर सके। इसी प्रकार राज्य को क्रांतियों से बचाया जा सकता है। इसके अलावा सातवां उपाय ये है कि विभिन्न वर्गों में सत्ता का वितरण होना चाहिए। सत्ता का वितरण होने पे भी क्रांतियों की संभावना को काफ़ी हद तक टाला जा सकता है। शासन में यदि धनी वर्ग है तो वहाँ पे निर्धन वर्ग को भी जगह मिलनी चाहिए, क्योंकि धनी वर्ग कभी-कभी निर्धन वर्ग की आवश्यकताएं और उनकी ज़रूरतें नहीं समझ पाता है, इसलिए शासन की नीतियाँ उस प्रकार नहीं बन सकती हैं। इसलिए विभिन्न वर्गों में जो सत्ता है उसका वितरण भी क्रांतियों को निवारण के लिए बहुत ज़रूरी है। आठवां कारण या आठवां उपाय बताता है मध्यम वर्ग को बढ़ावा देकर भी क्रांतियों को टाला जा सकता है। अरस्तू मीडियन गोल्डन मीन का प्रतिपादक है, मध्यम मार्ग। तो वो कहता है मध्यम मार्ग को बढ़ावा देकर क्रांतियों को टाला जा सकता है, क्योंकि एक स्वस्थ मध्यम वर्ग धनी और निर्धन वर्ग में संतुलन स्थापित करता है, जिससे काफ़ी हद तक क्रांतियों से बचा जा सकता है। इसके अलावा एक कारण वह और बताता है कि नागरिकों में बाह्य आक्रमण का भय बनाकर क्रांतियों को टाला जा सकता है। शासक वर्ग लगातार जनता में यह भाव फैलाए कि किसी बाह्य आक्रमण या विदेशी आक्रमण का खतरा है, इसलिए जो जनता है उनमें आंतरिक विद्रोह का स्वर नहीं आने पाएगा, उनके अंदर राष्ट्रभक्ति और राष्ट्र प्रेम जैसी भावनाएं बढ़ेंगी, जिससे क्रांतियों को काफ़ी हद तक टाला जा सकता है। तो दोस्तों, ये था क्रांतियों को रोकने के उपाय। अरस्तू द्वारा कौन-कौन से उपाय बताए गए जिनके द्वारा क्रांतियों को टाला जा सकता है। तो कुल मिला के अरस्तू का जो सिद्धांत है वो चाहता है कि जो व्यवस्था चल रही है, वर्तमान में जो राजनीतिक व्यवस्था है, उसमें कोई बदलाव न हो, कोई परिवर्तन न हो, यथास्थिति बनी रहे। और अरस्तू जो क्रांति की बात करता है या क्रांति के निवारण की बात करता है, वो एक प्रकार से उसके यथास्थितिवाद का ही द्योतक है। जब वो कहता है कि कोई भी छोटा बड़ा परिवर्तन नहीं होना चाहिए, इसी को वो क्रांति कहता है जब, तो वो ऐसे कानून, ऐसे संविधान, ऐसे नियमों की बात करता है जिनमें सभी व्यक्तियों के हित और कल्याण को सुनिश्चित किया जाए, किसी के प्रति किसी प्रकार का जो शासन है उसमें असमानता और अन्याय की भावना न हो और जनता में एक वर्ग के प्रति दूसरे के वर्ग में असंतोष और असंतुष्टि का भाव न हो। इसी प्रकार क्रांतियों का निवारण किया जा सकता है। अरस्तू द्वारा क्रांति के उपायों की व्याख्या करने का जो उद्देश्य रहा है वो राज्य को क्रांति से सुरक्षित करना रहा है। राज्य को क्रांति से सुरक्षित रखना चाहता है, यथास्थितिवाद बनाए रखना चाहता है अरस्तू कि किस प्रकार से राज्य को क्रांति से सुरक्षित रखा जाए, और इसीलिए वो क्रांति के निवारण के उपायों की बात करता है। अरस्तू द्वारा बताए गए कारणों में से किसी न किसी कारण से ही क्रांति हुई है और उसके द्वारा बताए गए उपाय क्रांतियों के निवारण के लिए आज भी प्रासंगिक हैं। इस हिसाब से देखा जाए तो अरस्तू की महत्ता उसके तत्कालीन समय में जितनी थी उससे कहीं ज़्यादा आज है, क्योंकि कहीं न कहीं वो उन कारणों की बात करता है जिसके आधार पर किसी भी शासन व्यवस्था में क्रांति या विद्रोह होता है और उसके बताए गए उपाय आज भी प्रासंगिक हैं, जैसे समानता की बात करके, भ्रष्टाचार समाप्त करके, इसके अलावा राजनीतिक सत्ता पर एकाधिकार की समाप्ति करके, कानून और संविधान के प्रति पालन और निष्ठा का भाव रख के क्रांतियों को टाला जा सकता है। तो दोस्तों, ये था आज का संपूर्ण वीडियो जिसमें हमने अरस्तू के क्रांति संबंधी विचारों के बारे में जाना। इसमें आपने जाना अरस्तू के अनुसार क्रांतियों के कारण कौन-कौन से हैं, क्रांतियों के निवारण के उपाय कौन-कौन से हैं। आप इसका pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।